कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सभी कि अगर आपको शरीर में कहीं भी कोई भी समस्या है तो सबसे सरल, सस्ता और बिना हानि का नुकसान का आपको लाभ पहुंचाने वाला एक तरीका है, वो है एक्यूपंचर विधि, यानी कि एक्यूप्रेशर विधि। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिनको जान लेते हैं। हमारे हाथ की ये जो पांच उंगलियां हैं, सिर्फ आप इनका मसाज करते हैं तो अपने शरीर के कौन से कौन से अंग को ठीक कर सकते हैं। आप किसी बीमारी के लिए इलाज करा रहे हैं, कराते रहिए, दवा खा रहे हैं, खाते रहिए, उसके साथ भी इसको करेंगे तो नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपकी बीमारी और जल्दी ठीक होगी। तो इसीलिए जानते हैं हमारी पांचों उंगलियों के बारे में, इनका मसाज करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, क्या क्या लाभ होगा, पूर्णतः इस वीडियो में आपको पता चलेगा। आप सभी जानते हैं अंग्रेजी दवाएं लेते हैं या कोई भी दवा लीजिए उसका साइड इफेक्ट भी होता है, लेकिन उंगलियों की मालिश करने में ना आपका पैसा लगता है, ना ही आपको अतिरिक्त समय की आवश्यकता है। फॉर एग्जाम्पल, आप कहीं जा रहे हैं यात्रा में, उस समय भी अपनी उंगली का मसाज कर सकते हैं और आपको लाभ प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं फटाफट। सबसे पहले जानते हैं अंगूठे के संबंध में कि अंगूठे से कौन सी बीमारी को आप कंट्रोल कर पाएंगे। हाथ का अंगूठा हमारे फेफड़ों से जुड़ा हुआ होता है। यदि आपके दिल की धड़कन तेज हो रही है तो हल्के हाथों से अंगूठे पर मसाज कीजिए और हल्का सा इसको खींचिए, इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा, दिल की धड़कन शांत होने लगेगी। अब आइए जानते हैं हम सभी उसके बाद अगली उंगली जो आती है वो है तर्जनी उंगली। जी हाँ, ये उंगली आंतों से जुड़ी हुई होती है। अंगूठे के पास वाली उंगली की हम बात कर रहे हैं। यदि आपके पेट में दर्द है तो इस उंगली को हल्का सा रगड़ना चाहिए, दर्द एक मिनट के अंदर गायब हो जाएगा। जी हाँ, तर्जनी उंगली की मालिश करनी चाहिए। आपको चाहे तो ऑयल लगा करके भी मालिश कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मली रास्ते में है तो भी आप मालिश कर सकते हैं। जैसे ही पेट दर्द की शिकायत लगे आप इसकी मालिश कीजिए, इससे पाचन तंत्र से जुड़ी हुई समस्याएं भी दूर होती हैं। किसी को भूख नहीं लगती है तो भूख लगने लगेगी, खाना सही से डाइजेस्ट नहीं होता है तो उसमें भी मदद मिलेगा और इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगता है, तो कर सकते हैं आराम से। इसके बाद आइए जानते हैं मध्यमा उंगली के संबंध में, यानी कि अंगूठा, अंगूठे के बाद तर्जनी, उसके बाद वाली बीच की उंगली जो होती है उसे मध्यमा कहते हैं। ये उंगली परिसंचरण तंत्र तथा सर्कुलेशन सिस्टम से जुड़ी हुई होती है। यदि आपको चक्कर आए या फिर आपका जी घबरा रहा है तो इस उंगली पर आपको मालिश करनी चाहिए, इससे तुरंत आपको राहत मिल जाएगी, आपको शांति मिलने लगेगी। इसके अलावा अब आइए अगली उंगली के बारे में हम सभी बात करते हैं, वो है हमारी छोटी उंगली। जी हाँ, छोटी उंगली का किडनी और सिर के साथ संबंध होता है। यदि आपको सिर में दर्द है तो इस उंगली को हल्का सा दबाइए और मसाज कीजिए। छोटी उंगली मतलब कि कानी उंगली। जी हाँ, छोटी उंगली का मसाज करेंगे तो सिर दर्द से राहत मिलेगी। इसे मसाज करने से किडनी भी आपका दुरुस्त रहेगा, तो किडनी के लिए भी ये बहुत ही अच्छा रहने वाला है। तो इसलिए उंगलियों के मसाज के साथ साथ आप पूरे हथेली को भी आपस में रगड़ते हैं, इसीलिए कहा जाता है कि ताली बजाना चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा लाभ होता है। जो लोग ताली बजाते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सुबह सुबह एक्सरसाइज करते वक्त या भजन में ताली बजाने का प्रावधान इसीलिए किया गया है, इससे बहुत से लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप एक्यूप्रेशर विधि का प्रयोग भी कर लेंगे, आपका समय भी नहीं लगेगा, पैसा भी नहीं लगेगा और आपको स्वास्थ्य लाभ भी मिलता रहेगा। तो कैसी लगी ये जानकारी, आप सभी अपनी प्रतिक्रिया इस वीडियो पे जरूर दें, क्योंकि हम आप सभी के लिए अच्छी जानकारी ढूंढ करके लाने की कोशिश करते हैं ताकि आप सभी को एक अच्छी हेल्दी जानकारी मिल सके। आप सभी अपनी प्रतिक्रिया देते हैं तो हमें खुशी होती है। हम आगे आप सभी के लिए और अच्छी जानकारी लेकर के आते रहेंगे। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। अंत तक आप सभी हमारे साथ बने हुए हैं, इस बात की बेहद खुशी है। दिल से धन्यवाद आप सभी का। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत से भाई बंधुओं को लाभान्वित कर सकता है। सो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।